Hi everyone, हमारी टीम में से एक मेंबर अभी जस्ट USICT विजिट करे और अ, कुछ अपडेट्स हैं आपके लिए जो कि मैं आपको बताना चाहता हूँ। ये अपडेट्स आपको हल्का सा कंफ्यूज कर सकती हैं और कंफ्यूज ना करके आपको और ज़्यादा क्लैरिटी भी दे सकती हैं, दोनों एस्पेक्ट से। अगर आप इसको सही से समझेंगे तो वो क्लैरिटी भी मिलेगी। USICT में जाके बात करी गई कि फ्रीज क्यों आ रहा है, फ्लोट क्यों आ रहा है, जबकि ये तो आखिरी राउंड था, क्या स्पॉट राउंड होगा नहीं होगा, क्या स्लाइडिंग राउंड का क्या पंगा है, सुनिएगा ध्यान से। They are saying, वहां पे जो ऑफिस के जो डेस्क पे जो बैठे हैं उन्होंने बोला है कि फ्रीज करो चाहे फ्लोट, दोनों बराबर हैं, दोनों बराबर हैं, चाहे फ्रीज करो चाहे फ्लोट। आपको कॉलेज में रिपोर्ट करना है, कॉलेज फीस सबमिट को करने को बोलता है तो कॉलेज को फीस सबमिट भी करनी है, आपकी सीट ब्लॉक हो जाएगी, आपको वो सीट मिल जाएगी। फ्लोट करने के बाद भी आपको कॉलेज में रिपोर्ट करना ही करना है, चाहे फ्रीज करो चाहे फ्लोट, आपको कॉलेज में रिपोर्ट करना है, सारा डॉक्यूमेंट सबमिट कराने हैं, फीस वगैरह आपको सारी चीज़ें सबमिट करानी है। दोनों का सेम मतलब है। अगर मैंने फ्रीज कर, अब इसके बाद कौन सा राउंड होगा, वो कह रहे हैं कि वो 25 तारीख को स्पॉट राउंड का नोटिस निकाल देंगे, कमिंग 25, इतनी जल्दी। और हो भी सकता है क्योंकि जैसे उन्होंने स्लाइडिंग राउंड स्किप करा है, स्पॉट राउंड जल्दी भी हो जाए, क्योंकि इस बार इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी बहुत ज़्यादा लेट कर रही है चीज़ें। 25 तारीख को आपका स्पॉट राउंड का नोटिस आ जाएगा, उसमें वो बच्चे भी जा सकते हैं जिन्होंने फ्रीज करा है, वो बच्चे भी जा सकते हैं जिन्होंने फ्लोट करा है। एक तरीके से back in the mind they are saying कि फ्रीज या फ्लोट एक चीज़ है, ठीक है, आप दोनों में से कुछ भी करो, या फिर मैं बोलूँ फ्रीज या फ्लोट फ्रीज ही है, आप जाके कॉलेज में रिपोर्ट करो, सारी चीज़ें करो, फिर उसके बाद में स्पॉट राउंड होगा। स्पॉट राउंड उन्होंने फीस भी बताई है, पाँच सौ रुपये आपकी रजिस्ट्रेशन फीस लगेगी, जिसको आप पच्चीस तारीख को नोटिस निकाल देंगे। और पच्चीस के छब्बीस होते हैं, पच्चीस को निकल जाता है, वो उन पर डिपेंड करता है। बाकी देखते हैं यार क्या होगा कि वो स्पॉट राउंड का नोटिस निकाल देंगे और चीज़ें आगे कंक्लूड करना स्टार्ट कर देंगे। स्पॉट राउंड का रजिस्ट्रेशन पाँच सौ रुपये का होगा। ये बहुत ज़्यादा बड़ा अपडेट, बहुत ज़रूरी अपडेट था, मैंने आपको बता दिया यार।